पक्ष का कहना है कि चिराग पासवान ने कोई भी ऐसा काम नहीं किया है जिससे जमुई वासियों के दिल में उनके लिए जगह बन पाए या फिर चिराग पासवान जो है या फिर उनके जो बहनोई है वो बाहरी है और इस बार जमुई का जो होगा, जो जमुई का कर्ण होगा, उन्हीं को वोट मिलेगा, ऐसा क्या कहा जा रहा है?
जो विपक्ष के कैंडिडेट है, हम नाम नहीं लेना चाहते हैं किसी का, वो भी बाहरी है। उनकी विदाई बहुत पहले ससम्मान जम्मू से हो चुका है। हमारे यहाँ की बेटी थी वो, बहू नहीं है।
अरुण भारती से क्या कुछ बात है?
अरुण भारती से हमारी व्यक्तिगत वैसी कोई बातें नहीं है, हमारी बातें हैं जमुई लोकसभा के विकास के लिए।
विपक्ष का कहना है कि जमुई के लिए अरुण भारती दामाद है, उनको अच्छे से आहू भगत करके स्वागत करके उनको वापस भेजें।
अतिथि देवो भव, अतिथि देवो भव। हम अपने अतिथि को, कुटुंब को, हमारे यहाँ प्रथा है कि हम अपने अतिथि को सम्मान देते हैं, सम्मान पूर्वक अपने घर में रखते हैं, बिठाते हैं। और जो विपक्ष के नेत्री हैं, हम नाम नहीं लेना चाहते हैं किन्हीं का, वो उनकी विदाई वर्षों पहले हमारे जम्मू लोकसभा से, हमारे यहाँ से उनकी विदाई हो चुकी है, मगर हम लोग बेटी को विदा कर चुके हैं और अब उस विदाई को किए बरसों हो गया है। चुनाव में आए हैं फिर से एक नया उम्मीदवार को लेके और एक को बेटी बना के लेके आए हैं, अपने भी दामाद हैं, बेटी को भी लेके आए हैं। अरुण भारती जी के जो जीत होगी ना, ऐतिहासिक जीत होगी, चिराग पासवान से ज़्यादा वोट से चुनाव अरुण भारती जीतेंगे।
हमारे साथ आबिद कौसर है, लगातार एनडीए गठबंधन की ओर से प्रचार प्रसार में शामिल है और किस तरह से एनालिसिस कर पा रहे हैं इन चीज़ों को?
सबसे पहले तो धन्यवाद देना चाहते हैं आपको और आपके चैनल को। ये आम चुनाव है और आम चुनाव देश के भविष्य तय करता है और हमारे जो निवर्तमान सांसद एलजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय चिराग पासवान जी के उत्तराधिकारी के तौर पर जम्मू लोकसभा में जो एक उम्मीदवार दिए हैं, वो अपने घर से दिए हैं, अपने परिवार से दिए हैं और उनके बहनोई है अरुण भारती जी, जो कि अपने एक पॉलिटिकल फैमिली से भी है और एजुकेटेड है, डॉक्टर बैकग्राउंड से भी हैं और एक सूझबूझ वाले अच्छे व्यक्ति हैं। और ऐसे व्यक्ति को जम्मू लोकसभा के से अगर जीत इनकी होती है तो हम जम्मू वासियों के लिए, jamuiloksabha वासियों के लिए एक बहुत ही अच्छे परिणाम इनसे मिल सकता है, हम ऐसा कामना करते हैं, ऐसा हम सोचते हैं।
विपक्ष का कहना है कि चिराग पासवान ने कोई भी ऐसा काम नहीं किया है जिससे जमुई वासियों के दिल में उनके लिए जगह बन पाए या फिर चिराग पासवान जो है या फिर उनके जो बहनोई है वो बाहरी है और इस बार जमुई का जो होगा, जो जमुई का कर्ण होगा, उन्हीं को वोट मिलेगा, ऐसा क्या कहा जा रहा है?
जो विपक्ष के कैंडिडेट है, हम नाम नहीं लेना चाहते हैं किसी का, वो भी बाहरी है। उनकी विदाई बहुत पहले ससम्मान जम्मू से हो चुका है और वो दूसरे लोकसभा के वासी हैं। हमारे यहाँ की बेटी थी वो, बहू नहीं है।
इस तरह का अगर बात बोल के गुमराह करती हैं वो तो ये तो गुमराही की बात है, इस, इस बात में कोई सत्यता नहीं है।
अच्छा, आपको क्या लग रहा है अभी जी, आप किस तरह से एनालिसिस कर पा रहे हैं इन चीज़ों को कि लगातार कहा जा रहा है कि चिराग पासवान के अधूरे काम जितने भी हैं वो अधूरे ही रह गए, शिलान्यास होकर उसे छोड़ दिया गया। चिराग पासवान ने झाझा की जनता या जमुई की जनता के लिए कोई भी ऐसा काम नहीं किया। आप किस तरह से देखते हैं इन चीज़ों
हम झाझा से शुरू करते हैं। झाझा में केंद्रीय विद्यालय की स्थापना चिराग पासवान के द्वारा किया गया। मुंगेर जमुई में एम्स की स्थापना, एम्स को लाने के काम चिराग पासवान जी ने किए हैं। झाझा बटिया रेल परियोजना जो सबसे बड़ा परियोजना, ऐतिहासिक परियोजना है, जिसका फंडिंग भी तीन हज़ार करोड़ रुपया करा के रेल से झाझा बटिया लाइन को समर्पित किए हैं झाझा जमुई वासियों के लिए। और झाझा स्टेशन पे रेलवे का जो फुट ओवर ब्रिज है उसका भी निर्माण कराने का काम झाझा चिराग पासवान जी किए हैं। जमुई रेलवे स्टेशन का सौंदर्यीकरण अमृत वर्षा काल में जो किए हैं वो चिराग पासवान कराए हैं। सिमुरतल्ला में जो कार्य कराया है रेलवे को चिराग पासवान जी कराए हैं। ऐसे सैकड़ों काम है जिसकी गिनती उंगली पर नहीं किया जा सकता है, चिराग पासवान के द्वारा किया गया है jamuiloksabha में। और जो अधूरा काम बचा हुआ है, सच में उनके बहनोई जो एनडीए के उम्मीदवार है अरुण भारती जी, उनके मार्फत से अधूरा काम को तेजी से पूरा किया जाएगा।
को? एनडीए की ओर से जो पहली बार अरुण भारती जब जमुई में आए तो आपको भी हम लोगों ने देखा, सभी ने देखा कि आप लगातार अरुण भारती के साथ साथ कदम से कदम मिलाकर जो है मंच साझा कर रहे थे, तो आपकी अरुण भारती से क्या कुछ बातें हुई?
अरुण भारती से हमारे व्यक्तिगत वैसी कोई बातें नहीं है, हमारी बातें हैं jamuiloksabha के विकास के लिए। और ख़ास करके हम, हम उनसे जो बातें किए हैं, हम अपने अल्पसंख्यक समुदाय, समुदाय के जो लोग, हमारे जो अल्पसंख्यक समुदाय के जो लोग हैं, अपेक्षित हैं, वंचित हैं, कोसों दूर है विकास से, हम उनसे आग्रह किए कि अगर आपकी जीत होती है हम, हम लोग के सहयोग से, हमारा अल्पसंख्यक समुदाय के वोट आपको अगर मिलता है, हम लोग दिलाते हैं, तो हमारे अल्पसंख्यक समुदाय के लिए आपको एक प्रोजेक्ट बना के, मेगा प्रोजेक्ट बना के उस पर काम कर, करना पड़ेगा।
विपक्ष का कहना है कि जमुई के लिए अरुण भारती दामाद है, उनको अच्छे से आहू भगत करके स्वागत करके उनको वापस भेजो।
अतिथि देवो भव। हम अपने अति-, अतिथि को, कुटुंब को, हमारे यहाँ प्रथा है कि हम अपने अतिथि को सम्मान देते हैं, सम्मानपूर्वक अपने घर में रखते हैं, बिठाते हैं। और जो विपक्ष के नेत्री हैं, हम नाम नहीं लेना चाहते हैं किन्हीं का, वो उनकी विदाई वर्षों पहले हमारे jamuiloksabha से, हमारे यहाँ से उनकी विदाई हो चुकी है और साथ सम्मान हम उनको विदा कर चुके हैं। अगर फिर भी ज़बरदस्ती अतिक्रमण करने के लिए आती हैं तो इसमें हम, हम लोग कोई दिक्कत नहीं है। आए अपना राजनीति में सबको आने का काम है, सब लोग आए, मगर हम लोग बेटी को विदा कर चुके हैं और अब उस विदाई को किए बरसों हो गया है और साथ सम्मान विदा कर दिए हैं उनको। दस साल पहले विधान परिषद का चुनाव हुआ था, जो विपक्ष के कैंडिडेट है, उम्मीदवार है, उनके पतिदेव विपक्ष एमएलसी के चुनाव में उम्मीदवार थे और उम्मीदवार एनडीए गठबंधन के उम्मीदवार थे वो। उसके बाद वो कभी नज़र नहीं आए दस साल तक। यहाँ से नब्बे परसेंट वोट हम लोग उनको, नब्बे परसेंट वोट झाझा विधानसभा से उनके उनके पति के विपक्ष जो उम्मीदवार है उनके पति के खाते में डाले हैं नब्बे परसेंट वोट। आप रिकॉर्ड उठा कर देख लीजिए, हम अगवानी कर रहे हैं तो उस समय उनकी भी। उसके बाद से जो लापता हुए, अब चुनाव में आए हैं फिर से एक नया उम्मीदवार को लेके और एक को बेटी बना के लेके आए हैं, अपने भी दामाद हैं, बेटी को भी लेके आए हैं। तो हम विपक्ष का काम ही है बोलना, बोलते रहे, उससे कोई मतलब नहीं है। अरुण भारती जी के जो जीत होगी ना, ऐतिहासिक जीत होगी, चिराग पासवान से ज़्यादा वोट से चुनाव अरुण भारती जीतेंगे। अरुण भारती तीन लाख वोट चुनाव जीतेंगे। जब रिज़ल्ट आएगा चार जून को तो आप देखिएगा अरुण भारती का जो जीत का जो मार्जिन होगा वो तीन लाख वोट से जो चुनाव जीत पाए।
आम जनता को कुछ कहना चाहेंगे?
आम जनता से हम अपील करेंगे, जात पात से उठ के सामाजिक न्याय के धरोहर आदरणीय स्वर्गीय रामविलास पासवान के वंशज है ये। आदरणीय रामविलास पासवान जी के पुत्र चिराग पासवान जी है, उनके पुत्री के हस्बैंड अरुण भारती जी है। हम चाहते हैं कि सामाजिक न्याय के योद्धा के योद्धा को सच्चा श्रद्धांजलि अगर देने का मौका मिले तो अरुण भारती जी को अपना एक एक कीमती वोट देकर उनको विजय दिलाने का काम करें और विकास के गति को दोगुने रफ्तार से तेज करने का काम करें।
तो हमारे साथ पूर्व विधानसभा प्रत्याशी आबिद कौसर इस वक्त मौजूद थे और उन्होंने अपने तरीके से सभी राजनीतिक मुद्दों पर विशेषकर बातें की है। बहरहाल खबरों में इतना ही, बने रहे हमारे साथ और देखते रहे NATION NEWS को। नमस्कार।